ये अपना स्पष्ट है, ऐसे झूठ नहीं है जो लोग बाग बोल देते हैं अब भाई चार दिन की ब्याई के नीचे, पाँच दिन की ब्याई के नीचे अठारह किलो, बीस किलो दूध और दूसरे ब्याह में पच्चीस प्लस देगी, ऐसे कोई वो हाँ स्पष्ट है।
हाँ। हाँ हाँ। ठीक है। जो बात है साफ़ सटीक जानकारी। ठीक है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ संदीप और एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने channel Viraj dairy and farming में। आशा करता हूँ आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, सुरक्षित होंगे। तो आज पहुँचे हैं हरियाणा से भारवाई का जो इलाका है दिल्ली में और काफ़ी जानी मानी जगह आज की वीडियो है, काफ़ी स्पेशल होने वाली है। Rajesh Sir देखें गांव Ujjwah पहुंचे हैं। एक वीडियो एक साल पहले ऑलमोस्ट हमने कवर करी थी इनके घर आंगन से। न सिर्फ अच्छी जो भैंसें हैं वो रखते हैं, कहीं ना कहीं जो अच्छा गोदन है वो भी उस समय इनके घर आंगन में देखने को मिला था और आज भी सेम वही कंडीशन है। जो अच्छी और उत्तम क्वालिटी का जो गोदन है वो आज भी अपने डेयरी फार्म में रखते हैं। किसी तरह का कोई खरीद बेच का, कोई सेल परचेज का काम नहीं है। एक शौक के लिए आ, अच्छा जो गोदन है वो इनके डेयरी फार्म से आप देखें और काफ़ी अच्छा काम कर रहे हैं गोदन को लेकर के। शराफत देखें काफ़ी अच्छी खासी। और एक जो सेकंड टाइमर झोटी है, काफ़ी सारे पशुपालक भाइयों की डिमांड रहती है, वो इनके घर आंगन से आज आप सब पशुपालक भाइयों को दिखाएंगे जो सेल के लिए अवेलेबल है। थोड़ी सी मजबूरियां होती हैं जी घर परिवार में, किसी का स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता या फिर किसी को जब देनी होती है तो। और ये जो पशुधन है 1stTimer झोटी आई थी मोतला गांव से राहुल भाई के पास। डॉक्टर राहुल हैं, काफ़ी अच्छे युवा चेहरे हैं। न सिर्फ आप पशुधन रखते हैं अच्छा घर में, बल्कि कहीं ना कहीं जो पेशे से एक वेटनरी डॉक्टर हैं तो पशुधन के जो अच्छे केसेस हैं वो भी सुलझाते हैं। दूर दूर तक का जो भाई का नाम है काफ़ी गांव में सुनने को मिलता है। तो वहाँ से उनके घर की पाली हुई 1stTimer जो राजेश जी हैं वो लेकर के आए थे। अब की बार दूसरे ब्यात में जो बच्चा है उसको जन्म दिया। हशपुश जो मेल काफ है वो आप यहाँ पे देखें और काफ़ी अच्छा दूध इसने निकाला है। पहले ब्यात में सीधा लेकर के चलते हैं राजेश जी के पास, सारी डिटेल्स यही बताएंगे। नमस्कार राजेश जी।
नमस्कार संदीप भाई साहब, आप हमारे यहाँ पहुँचने पर आपका तहे दिल से धन्यवाद।
जी बहुत बहुत शुक्रिया सर। कैसे हो आप?
बढ़िया सर, बढ़िया काम चल रहा है।
तो कैसा काम चल रहा है अपना? बढ़िया काम चल रहा है। गायें अब ढीली कर रखी हैं, पहले मतलब ज़्यादा हो गए थे उस टाइम।
हाँ, ज़्यादा हो जाती है अब अपने लिए अपने दो घर के लिए रखते हैं, दो गाय अपने घर।
ठीक है, सिर्फ दो गायें रखते हो। तो दोनों ये ताज़ा ब्याई हुई हैं कैसे?
हाँ, ता, ताज़ा ब्याह है, एक दो महीने की है और एक अपना डेढ़ महीने पहले बच्चा दे दिया था, वो बच्चा एक्सपायर हुआ था।
अच्छा ठीक है, ठीक, अच्छा। तो क्या कुछ दूध है अभी इनके नीचे?
एक जो अपनी वो है क्रॉस ब्रीड में है, उसके नीचे पंद्रह से सोलह और इसके नीचे अब फ़िलहाल दस लीटर है और दोनों अपनी प्रेग्नेंट है।
हम्म हाँ पंद्रह से सोलह। ठीक है ठीक है। तो अब की बार जो राहुल भाई की झोटी है सेकंड टाइमर ये देनी है आपने।
हाँ सही।
ठीक है। क्या कुछ डिटेल्स हैं एक बार बताएँ प्लीज़।
ये ऐसी मुँह से छः दांत है।
दांतों में छह, पशुधन की सबसे पहले जो शराफत है वो देखें जी। दो दांत 1stTimer झोटी थी उस टाइम पे, आज दांतों में छह है और आज भी बिल्कुल ठंडे स्वभाव की, बिल्कुल ठंडी जो झोटी है सेकंड टाइमर वो। कितने दिन की ब्याई होगी राजेश जी?
ये दस दिन की ब्याई होगी भाई साहब ये।
दस दिन की ब्याई हुई है। आ, नीचे हशपुश जो मेल काफ है वो किसी किस सीमन का था, कोई आइडिया?
सीमन तो नहीं पता, सीमन नहीं पता, वैसे सीमन की ही है।
कोई पता नहीं। अच्छा ठीक है, सीमन की ही है। तो पिछले ब्यात में क्या कुछ दूध इसने निकाला?
खून पी लिया इस भैंस ने। एक साल हो गई ब्याई ने, इब तक नया दूध होके नहीं दे रही।
आए अपनी तड़के तड़के क्यों सो मोरी है।
बाबू छो मैं क्या हो रही हूँ, आपने भी तो बेरा है।
के बात होगी ताऊ मेरे संगे?
बताऊं जी, इस भैंस ने खून पी लिया, एक साल हो गया नए दूध नहीं होती।
इसकी दवाई तो मैं बता दूं।
हाँ भाई।
ईब लाया ले ताऊ मेरे संगे, यो न्यूट्री डाइट खवा और फिर नए दूध ना हो तो मन्ना बता।
आप भी अपनी गाय भैंस को न्यूट्री डाइट खिलाएं और हर साल एक बच्चा पाएं।
पिछले ब्यात में संदीप भाई ने बारह साढ़े बारह लीटर।
बारह साढ़े बारह लीटर दूध है वो दिया था। तो आ, अब की बार क्या कुछ उम्मीद? चौदह पंद्रह,
अब की बार हाँ पंद्रह सोलह, पंद्रह सोलह के बीच।
पंद्रह सोलह के बीच में है। और घी आपने मेरे को दिखाया ही था जो, तो देखें जी, हम्म बिल्कुल न सिर्फ अच्छे दूध की जो झोटी है वो, बल्कि कहीं ना कहीं जब हम इनके घर में अभी बैठे थे बात कर रहे थे तो इनकी जो धर्मपत्नी जी हैं उन्होंने जो घी है वो दिखाया था।
हाँ घी ये एक किलो प्लस घी में
काफ़ी अच्छा जो घी है वो पर डे का इस झोटी के नीचे देखने को मिला। काफ़ी शांत स्वभाव की, और राहुल भाई की तो ये आज भी बड़ाई करते हैं, कह रहे हैं काफ़ी अच्छा पशुधन दिया है। तो कितने महीने इसको ड्राई किया था?
दो महीने से संदीप ड्राई किया था इसको।
दो महीने से।
हाँ दो
और प्रेग्नेंट कितने टाइम के बाद हो गई थी?
ये एक महीना और अपने पच्चीस छब्बीस दिन के बाद,
एक महीना पच्चीस छब्बीस दिन के बाद प्रेग्नेंट।
एक साल के अंदर भी आई थी।
अच्छा, बहुत बढ़िया। तो पशुधन देखे न, मैं नया हूँ फिर भी शराफत देखें जी, बिल्कुल ठंडे स्वभाव की है, कोई अग्रेसिवपन नहीं। हाइट लेंथ देखें, और बात करूँ अडर क्वालिटी की, जो थन पासे हैं वो देखें। राजेश जी एक बार खोल के वहां तक लेकर के जाए प्लीज। तो छोटे सींग में सेकंड लैक्टेशन का जो पशुधन है वो, और काफी शानदार नीचे हशपुश जो मेल काफ है वो दस दिन की ब्याई हुई, काफी जबरदस्त झोटी लेकर के आए हैं। और गांव है इनका Ujjwah, तो किसी तरह का खरीद बेच का या कोई व्यापारी नहीं है, एक सिंपल किसान मैं कहूँगा। उसके साथ साथ जो पशुधन है अच्छा और उत्तम क्वालिटी का जो पशुधन है कहीं ना कहीं वो रखते हैं। ये देखें जी, न सिर्फ हाइट लेंथ, न सिर्फ शक्ल सूरत, बल्कि कहीं ना कहीं जो अडर की क्वालिटी है वो भी लास्ट तक लेकर के जाए राजेश।
ये देखें, जितना बखान करें उतना कम। एक ब्यूटी के साथ साथ पशुधन के नीचे दूध होना अपने आप में मायने रखता है, काफ़ी जो बड़ी बात है वो। और ये देख सकते हैं जी, काफ़ी बढ़िया। तो राजेश जी, आ, पहले ब्यात में क्या बच्चा दिया था इसने?
फर्स्ट टाइम में भी इसने मेल को का मेल का
अच्छा, मेल काफ दिया था। तो उसका क्या किया फिर आपने?
उसको जी सेल कर दिया।
उसको सेल कर दिया। तो राहुल भाई ने बताया तो था किससे प्रेग्नेंट थी, वो मेरे को भी ध्यान नहीं है, सीमन से गाभिन करा रखा था। तो उसको मतलब किसी को वैसे दिया है या किस तरह से सेल किया आपने उसको?
मेरे को भी ध्यान नहीं सर। नहीं, वैसे किसी को दिया है।
वैसे ही किसी को दिया, ठीक है। तो अभी क्या कुछ दूध है हाल फिलहाल में?
अब फिलहाल भाई संदीप इसके नीचे ग्यारह लीटर दूध।
11 लीटर दूध है 10 दिन की ब्याई के नीचे।
हाँ ये अपना स्पष्ट है, ऐसे झूठ नहीं है जो लोग बाग बोल देते हैं अब भाई चार दिन की ब्याई के नीचे, पाँच दिन ब्याई के नीचे अठारह किलो, बीस किलो दूध और दूसरे ब्याह में पच्चीस प्लस देगी, ऐसे कोई वो हाँ स्पष्ट है।
हाँ हाँ हाँ, ठीक है, जो बात है साफ सटीक जानकारी, ठीक है। तो सेल क्यों कर रहे हैं इतने ही अच्छा पशु? आप बता रहे थे कि अच्छी निकली है, तो मैं एक बार
हाँ बस इसलिए जो घराली का उसका सर्वाइकल की दिक्कत है और हाथ उसके अपने हाँ थोड़े हाथ।
स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता, ठीक है। तो क्या कुछ मोल भाव करेंगे सर?
सर इसका देने का है एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये।
हम्म, एक लाख पच्चीस हजार रुपये, काफी वाजिब दाम में सेकंड लैक्टेशन की जो झोटी है वो, ऐसा नहीं है बड़ा चढ़ा करके डेढ़ लाख, पौने दो लाख या फिर दो लाख जो कॉस्ट है वो रखी है। एक लाख पच्चीस हजार रुपये सर ने इसकी कॉस्ट रखी है, सेल के लिए अवेलेबल है। तो जो भी इच्छुक बायर्स हैं इनको लेना चाहें वो डायरेक्टली इनसे संपर्क कर सकते हैं। एक बार फिर खोलें, फिर घुमाएं, फिर चलाएं। पशुधन का जो व्यक्तित्व है, एक बार चाल चलन जो हाव भाव स्वभाव है वो ज़रूर दिखाना चाहिए, ताकि किसी तरह की कोई गुंजाइश ना रहे। और दूध निकालने एक मिल्किंग वीडियो में कोशिश करूंगा, क्योंकि राजेश जी बता रहे थे कि इनको थोड़ा सा कम ज्ञान है दूध निकालने का, जो इनकी वाइफ है वही निकालती हैं, तो उनका जो स्वास्थ्य है वो आजकल ठीक नहीं रहता, इसी वजह से कोशिश करेंगे एक मिल्किंग वीडियो थोड़ी सी धार वगैरह है वो आपको दिखाएं, ताकि किसी तरह का जो दोष है वो यहाँ पे देखने को ना मिले। लास्ट तक लेकर के जाएं सर। ये देखिए जी, काफ़ी अच्छा पशुधन रखते हैं और आज से नहीं, शुरू से करीब करीब एक साल से इनके घर आंगन से जुड़ा हूँ। न सिर्फ अच्छा पशुधन बल्कि कहीं ना कहीं उतने ही अच्छे खुद हैं, और जो अच्छे व्यक्तित्व के इंसान हैं उनके साथ आखिर तक जुड़ना कहीं ना कहीं हमारे लिए एक बहुत सौभाग्य की बात होती है। फिर से सर ने अपने घर आंगन में इनवाइट किया और पहुंचे हैं। जो इनकी सेकंड टाइमर झोटी है उसको आप सब पशुपालक भाइयों तक दिखाने के लिए। तो एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये इसकी कॉस्ट रखी है और नंबर है इनके कॉन्टैक्ट डिटेल्स मैं राजेश जी से कंफर्म कर लेता हूँ।
जो रेगुलरली हमारी स्क्रीन पे चलेंगे, आप डायरेक्टली इनसे संपर्क कर सकते हैं। क्या कुछ मोबाइल नंबर है राजेश जी?
संदीप भाई eight seven double zero double nine six five double eight.
Eight seven double zero double nine six five double eight. और एड्रेस और एक बार प्लीज़ बता दीजिए।
Village post office Ujjwah, Najafargh, New Delhi seventy three.
Ujjwah ji, Najafgarh New Delhi 73, Haryana से बिल्कुल सटा हुआ इलाका। और ऐसा नहीं है कि शहर में आगे तो पशुधन नहीं रखते, आज भी अच्छा खासा जो पशुधन है वो रखते हैं खेती बाड़ी के साथ साथ। तो ये सेल के लिए अवेलेबल है, जो भी इच्छुक बायर्स हैं इसको लेना चाहें डायरेक्टली इनसे संपर्क कर सकते हैं। उम्मीद करूंगा वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगी। जल्द ही मिलेंगे फिर किसी नए पशुपालक के घर या किसी बड़े डेयरी फार्म पर। तब तक के लिए आप सबको मेरा नमस्कार, धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।